Hello and welcome you all मैं हूं Dhananjay. पिछले महीने के 30 तारीख को यूएसए के द्वारा एक अनाउंसमेंट किया जाता है, जिस अनाउंसमेंट में यह बताया जाता है कि यूएस ने कुछ entities और individuals के ऊपर sanctions लगा दिए हैं। अब इसी अनाउंसमेंट में हमें यह भी मालूम पड़ता है कि लगभग 19 कंपनीज भारत के भी हैं और साथ में दो या तीन individuals भी हैं। Individuals का मतलब क्या होता है, तो सपोज that आप एक बिजनेसमैन हैं तो आपके ऊपर भी यूएस के द्वारा sanctions लगा दिए गए हैं। वैसे ये कोई पहली बार नहीं हुआ कि जब यूएस के द्वारा Indian companies के ऊपर sanctions लगाए गए हों। शायद यहाँ पे दिमाग में एक सवाल आ सकता है कि क्या यूएस के पास ही सिर्फ पावर है sanctions लगाने का? तो ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। अगर आपका देश पावरफुल है और वो बढ़ चढ़कर एक्सपोर्ट करता है तो आपके देश के पास भी वो क्षमता है जहां पे आप किसी भी देश के ऊपर या उस देश के किसी भी बिजनेसमैन या कंपनीज के ऊपर आप भी sanctions लगा सकते हैं। यहाँ पे अगर हम बात करें भारत और यूएस के बारे में तो नो डाउट यूएस हमसे कहीं ज्यादा पावरफुल है और इसीलिए यूएस इस पावर का वो मिसयूज करता है। और जहां तक हम बात करें भारत के बारे में तो मेरा ऐसा व्यक्तिगत मानना है कि जो हमारा पॉलिसीज है उसको हम अच्छे से इंप्लीमेंट नहीं करते हैं और जिस हिसाब से हमें चीजों को एक्सपोर्ट करना था यहाँ पे भी हमें साफ कमी देखने को मिलता है और महज हम एक इंपोर्टर देश बन के रह गए। इसीलिए चाहे वो यूएसए हो गया या यूएस के जो अलाइज हो गए, ये अपनी मनमानी को करते हैं और बहुत हद तक जो हमारा रिस्पॉन्स या रिप्लाई होता है वो बहुत हद तक एक डिफेंसिव टाइप का होता है। जिन सब Indian companies के ऊपर sanctions लगाए गए हैं उनके ऊपर यूएस के द्वारा आरोप ये लगाया गया है कि वो सारे कंपनीज रशिया के साथ बिजनेस करते हैं और इनको बहुत सारे वैसे सामान को एक्सपोर्ट किया गया है जिनका डुअल पर्पज में इस्तेमाल है। इसका मतलब क्या हुआ, तो आज के डेट में शायद ही कोई ऐसा इलेक्ट्रॉनिक चीज होगा जिसमें कि कंप्यूटर या उससे रिलेटेड जो इक्विपमेंट्स वगैरह हो या सेमीकंडक्टर हो, इनका इस्तेमाल नहीं होता होगा। तो बहुत बार क्या होता है कि कोई भी देश सैंक्शन से बचने के लिए अलग-अलग कंपोनेंट्स को बाहर से मंगाता है, यानी कि अलग-अलग देशों से मंगाता है और फाइनली उसको अपने देश में वो असेंबल करता है। तो ऐसा ही कुछ आरोप लगाया गया है यूएस के द्वारा, जहां पे कहा गया है कि जानबूझ के जो Indian companies है वो रशिया के साथ बिजनेस कर रहे हैं और किसी भी तरीके से वो जो बिजनेस कर रहे हैं और जो सामान को एक्सपोर्ट किया जा रहा उससे रशिया और भी मजबूत हो रहा। जैसा कि हमें मालूम है कि लगभग ढाई साल से ऊपर हो गए रशिया यूक्रेन वॉर को, और यूएस और साथ में इनके जो अलाइज थे उनको ये लग रहा था कि अगर किसी भी तरीके से ये लोग यूक्रेन को सपोर्ट करेंगे तो उस सपोर्ट को पाके यूक्रेन रशिया को हरा देगा। लेकिन ठीक उसका विपरीत होता हुआ दिख रहा है या इनफैक्ट हो चुका है, जहां पे कहने की जरूरत नहीं है कि यूक्रेन को कितना नुकसान पहुंचा है। तो अब यूएस क्या कर रहा है, या बहुत सालों से यूएस यही करता हुआ आया है कि उन सभी देशों के कंपनीज के ऊपर sanctions लगाता है जो किसी भी तरीके से रशिया से बिजनेस करता है। और इसके पहले भी जो कंपनीज के ऊपर sanctions लगाए गए थे यूएस के द्वारा, उनके ऊपर भी कुछ यही आरोप था कि कुछ वैसे इक्विपमेंट्स का सप्लाई किया जा रहा जानबूझ के इन सब कंपनीज के द्वारा, जिसका इस्तेमाल फाइनली रशिया मिलिट्री पर्पस में करने वाला है।
जहाँ पे एक तरफ यूएस तो और सब देशों के कंपनीज के ऊपर sanctions लगाता है, लेकिन वहीं पे अगर आप बात करें कि क्या यूएस रशिया के साथ बिजनेस नहीं कर रहा आज के डेट में, तो अगर हम बात करें तो यूएस आज भी बहुत सारे ऐसे चीजों का इस्तेमाल करता है जो डायरेक्टली या सिर्फ रशिया के द्वारा बनाया जाता है। उसमें से भी जो सबसे बड़ा चीज इस्तेमाल करता है वो है रशियन यूरेनियम। और आज भी हम कह लें कि ऑलमोस्ट पूरा का पूरा यूरोप हो गया या यूएस हो गया, ये सभी लोग बढ़ चढ़कर रशियन यूरेनियम का इस्तेमाल कर रहे हैं ताकि उनका जो न्यूक्लियर रिएक्टर्स रहे वो चल सके। तो क्योंकि कोई भी देश यूएसए के साथ दुश्मनी को नहीं मोलना चाहता है, तो इसीलिए भी यूएस अपने पावर का मिसयूज करता है। अगर आपके पास वक्त रहे तो आप पढ़िएगा कि चाइनीज कंपनीज के ऊपर यूएस के द्वारा sanctions लगाए गए हैं। तो जितनी कंपनीज के ऊपर यूएस के द्वारा sanctions इंपोज किए गए हैं, ऑलमोस्ट उतने ही कंपनीज के ऊपर चाइना के द्वारा भी sanctions लगाए गए हैं। तो चाइना यूएस को डायरेक्टली चैलेंज इसीलिए कर पाता है क्योंकि चाइना बढ़ चढ़कर चीजों का मैन्युफैक्चर करता है। और यहाँ पे अगर किसी भी तरीके से यूएस चाइना के साथ व्यापार नहीं करेगा तो जितना नुकसान चाइना को होगा शायद उससे ज्यादा नुकसान यूएस को होगा। sanctions लगाने का जो सिंगल मोस्ट एजेंडा होता है वो यही होता है कि किसी भी तरीके से रशिया को उन सभी सामान का एक्सेस ना हो सके। तो यहाँ पे एक जो कॉमन सेंसिकल सवाल हमारे सामने बनता है वो ये है कि क्या रशिया इतना बेवकूफ है, उसे ये नहीं मालूम कि यूएस किस तरीके से सप्लाई चेन को डिसरप्ट करेगा। आज के डेट में रशिया के ऊपर लगभग साढ़े पंद्रह सोलह हजार economic sanctions लगाए गए हैं और रशिया इन सभी sanctions को ऑलमोस्ट वो नल एंड वॉइड कर चुका है। तो जितना होशियार यूएसए अपने आप को समझता है, रशिया शायद उससे कहीं ज्यादा एडवांस या होशियार है। अलग-अलग देशों के individuals या कंपनीज के ऊपर sanctions लगाए हैं और आप ये सोच के देखिए कि उन सब कंपनीज के ऊपर जो sanctions लगाए हैं तो एक तो उन सब कंपनीज को भी इन सब sanctions का नुकसान झेलना पड़ रहा, और क्योंकि अगर कोई भी कंपनी किसी भी देश को बिलोंग करता है तो अगर वो कंपनी किसी भी तरीके से अगर बिजनेस नहीं कर पाएगा तो उसका नुकसान उस देश को भी होता है। तो यहाँ पे जो कहने और समझने का मतलब है वो ये है कि यूएस सिर्फ और सिर्फ अपना एजेंडा को वो पुश करता है और उस एजेंडा में अगर उसको फायदा नहीं होगा तो उसके हिसाब से जो सही काम है वो भी गलत है, और अगर किसी भी तरीके से कोई भी गलत काम से यूएस को बेनिफिट पहुंचेगा तो यूएस उसी गलत काम को प्रमोट करेगा या करता है, जो कि हमारे पास सफिशिएंट नंबर्स ऑफ एग्जाम्पल्स हैं। कुछ वैसे कंपनीज जो भारत के हैं और जो किसी भी तरीके से टेक्नोलॉजी में या कंप्यूटर बेस्ड वो सामान को बनाते हैं, तो वो सारे जो कंपनीज है वो अपना बिजनेस को क्यों रोकेंगे। सपोज that आप एक कंपनी हो जो किसी भी तरीके से सेमीकंडक्टर।
आप बनाते हैं। तो अगर रशिया को उस चीज़ का रिक्वायरमेंट है तो आप अपने बिजनेस को बंद क्यों करेंगे? और जहां तक बात किया जाए यूएस के बारे में, तो इनफैक्ट बहुत सारे ऐसे बिजनेसेस होंगे या बिजनेसमैन होंगे जो यूएस के होंगे जिनका आज भी बढ़ चढ़कर रशिया के साथ व्यापार होता है और इन सभी चीज़ों के बारे में यूएस को मालूम है। तो कहने का मतलब है कि यूएस एक तरफ से ये इंश्योर करता है कि उसके देश का इकॉनमी को किसी भी तरीके से नुकसान ना पहुंचे, लेकिन वहीं दूसरी तरफ अगर कोई दूसरे देश के कंपनी अगर बिजनेस करना चाहता है तो उसके ऊपर sanctions लगा दिए जाते हैं ताकि उस देश का इकॉनमी को इम्पैक्ट पड़े और किसी भी तरीके से उन सारे सामानों का जो एक्सेस है वो रशिया को ना मिले। तो यहाँ पे जो एज एन इंडिविजुअल जो फोकस करने वाली बात है हमारे लिए कि किसी भी तरीके से अगर आपका देश या यहाँ पे भारत अगर अपने एक्सपोर्ट पे ध्यान नहीं देगा तो इसी तरीके से यूएस या कोई भी और स्ट्रॉन्गर देश आपके ऊपर आएगा और वो sanctions लगाने की बातें करेगा और जो उसके रिस्पॉन्स में हमारा जवाब आएगा वो काफ़ी डिफेंसिव आएगा, जो कि इस केस में हम साफ देख सकते हैं। बीते रोज हमारे मिनिस्ट्री ऑफ एक्सटर्नल अफेयर्स की तरफ से रिस्पॉन्स आता है जहां पे कहा जाता है कि जितने भी जो कंपनीज काम कर रहे हैं वो भारत के नियम कानून को फॉलो कर रहे हैं और साथ में ये भी कहा जाता है कि हम यूएसए के साथ इन टच में हैं ताकि जो भी इश्यूज है उसको हम क्लेरिफाई करें। तो इन सब रिस्पॉन्स को देख के किसी को भी समझ में आ जाता है कि ये अपने अपने आप में काफी एक डिफेंसिव रिस्पॉन्स है। और साथ में इस बात के ऊपर भी फोकस किया जाता है कि भारत के जो नियम कानून है या जो हमारे रेगुलेटरी बॉडीज हैं वो एकदम सही काम कर रहे हैं और किसी भी तरीके से चाहे वो यूनाइटेड नेशंस के सिक्योरिटी काउंसिल के द्वारा बनाए गए रेजोल्यूशंस हो या नियम कानून हो, उसको किसी भी तरीके से वो वायलेट नहीं करते हैं। जहां तक हम बात करें यूएस के बारे में तो मुझे कहने की आवश्यकता नहीं है कि यूएस ही वो ऐसा देश है जो पूरे दुनिया को डिस्टर्ब करके रखा हुआ है और इसी डिस्टर्बेंस का यूएस फायदा उठाता है अपने देश में जो बने हुए हथियार होते हैं उसको भेज के। I hope that you like the video. अगर फिर भी मुझसे कहीं कोई कमी या कहीं कोई गलती हो गई तो मैं माफी चाहूंगा। मैं चाहूंगा कि आप मुझे ईमेल करके बताएं। See you in the next video. Have a wonderful day. Thank you. Take care. Goodbye.